excel की आज की इस वीडियो में हम आपको excel में CONCATENATE समझाने वाले हैं। CONCATENATE होता क्या है कि दो सेल की वैल्यू को एक सेल में कंबाइन करने के लिए आप CONCATENATE का यूज कर सकते हो। जैसे कि आपको यहाँ पर स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, नीतिका शर्मा अलग अलग लिखा हुआ है, लेकिन हमने इसको एक सेल में कंबाइन करके दिखाया हुआ है। आपकी कोई भी वैल्यू हो सकती है, आप उसको कंबाइन करना चाहते हो तो CONCATENATE की सहायता से आप कंबाइन कर सकते हो। कैसे, उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पर इक्वल टाइप करेंगे, CONCATENATE लिखेंगे, ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे, यहाँ पर टेक्स्ट वन मांग रहा है, टेक्स्ट वन में वो सेल लेंगे जो आपने कंबाइन करना है, उसके बाद कोमा लगाएंगे, फिर दूसरा टेक्स्ट लेंगे जिसके साथ आप कंबाइन करना चाहते हो, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर करेंगे। तो यहाँ पर नेहा ठाकुर जो है कंबाइन तो होके आ गया, लेकिन स्पेस नहीं आया। स्पेस लेने के लिए क्या करेंगे, जहां पर हमने कोमा लगाया था उस कोमा के बाद इन्वर्टेड कोमा लगाएंगे, स्पेस लगाएंगे, इन्वर्टेड कोमा क्लोज करेंगे, फिर कोमा लगाएंगे और एंटर प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पर नेहा ठाकुर जो है स्पेस आ चुका होगा। अब इसको स्क्रॉल डाउन कर देंगे तो सभी टेक्स्ट में जो है स्पेस आ चुका होगा।